हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है adrenal gland, जिसके हिंदी में कहते हैं अधिवृक्क ग्रंथि। ठीक है, अब आपको दोनों नामों में, हिंदी के नाम में और इंग्लिश के नाम में एक टर्म आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर वृक्क दिख रहा होगा और यहाँ पर रीनल दिख रहा होगा। ठीक है, जब हम लोगों ने किडनी के बारे में पढ़ा था तो आपने देखा था कि जो किडनी होती है उसी को क्या कहते हैं, रीनल भी कहते हैं, और हिंदी में उसको क्या कहते हैं, उसको हिंदी में कहते हैं वृक्क। ठीक है, तो जाहिर सी बात है इस ग्लैंड का संबंध कहीं ना कहीं किससे है, किडनी से ही है। ठीक है, चलिए बात करते हैं इसके बारे में। जो हमारी adrenal gland होती है, एड का मतलब हो गया नेक्स्ट टू, क्या हो गया, नेक्स्ट टू, एंड रीनल का मतलब क्या हो जाता है, किडनी हो जाता है। तो यानी इस पूरे का मतलब क्या हो गया, नेक्स्ट टू किडनी, यानी कि ये ग्लैंड जो होती है वो कहाँ पाई जाती है, किडनी के जस्ट बाद पाई जाती है। ठीक है, तो इसके नाम का मतलब समझ में हमें आ गया। फिर फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है, adrenal gland also known as supra renal gland. Supra का मतलब होता है ऊपर, सुप्रा का मतलब क्या हो गया ऊपर, और रीनल का मतलब हो गया किडनी, यानी कि ये ग्लैंड जो होती है वो कहाँ पाई जाती है, किडनी के ऊपर पाई जाती है। कैसे होती है, देखिए हमारी बॉडी में क्या होते हैं, दो किडनी होती है, एक लेफ्ट साइड में होती है, एक राइट साइड में होती है। ठीक है, ठीक है, ऐसे किडनी होती है दोनों, और दोनों किडनी के जस्ट ऊपर आपको क्या दिखेंगे, दो स्ट्रक्चर ऐसे आपको दिख रहे होंगे। वो दोनों स्ट्रक्चर ही क्या होते हैं, adrenal gland होते हैं। ठीक है, लेफ्ट साइड जो होता है वो उसका शेप अलग होता है, राइट साइड जो होता है उसका शेप अलग होता है, इसलिए इसको कहते हैं सुप्रा रीनल ग्लैंड। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। The right gland is pyramidal in shape and the left gland is semi lunar in shape. कैसे, चलिए डायग्राम दिखाते हैं फिर आपको समझाते हैं। डायग्राम में आपको दिख रहा होगा साफ साफ, ये हमारी जो है राइट किडनी है, ये हमारी लेफ्ट किडनी है। ठीक है, मैंने लेफ्ट एंड राइट क्यों लिख दिया, ताकि आपको शेप थोड़ा डिफरेंट दिखाई देगा। देखिए क्या शेप दोनों का डिफरेंट है कि नहीं, यहाँ का शेप थोड़ा अलग है, इसका क्या थोड़ा सा अलग है ना, ये थोड़ा उभरा हुआ ज़्यादा है राइट वाला। कैसा शेप दिख रहा है आपको, जैसे मंदिर के ऊपर ऐसे होता है स्ट्रक्चर, क्या बोलते हैं इसको, पिरामिड बोलते हैं ना। तो जो राइट किडनी होती है उसके ऊपर जो रीनल ग्लैंड होती है उसका शेप जो होता है वो कैसा होता है, पिरामिडल शेप होता है। ठीक है, पिरामिड की तरह जैसे मंदिर के ऊपर होता है ऐसा उभरा हुआ वैसा शेप होता है। और जो लेफ्ट किडनी होती है उसके ऊपर जो हमारी रीनल, रीनल ग्लैंड पाई जाती है उसका आकार कैसे होता है, अर्धे चंद्रमा की तरह होता है, यानी कि सेमी ल्यूनर शेप होता है। ठीक है, सेमी मतलब होता है आधा और ल्यूनर का मतलब होता है चंद्रमा, यानी कि आधे चंद्रमा की तरह क्या होता है, इसका आकार होता है। ठीक, हमने इसके शेप की बात कर ली, लोकेशन की बात कर ली, अब आगे देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, adrenal glands are small, यानी कि कैसी होती है, छोटी होती है। Try angular in shape, try का मतलब होता है तीन, एंगुलर का मतलब होता है कोण, यानी कि त्रिकोण के आकार का इसका शेप होता है। And located on top of both kidneys, यानी कि दोनों किडनी के ऊपर इसका लोकेशन होता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, the gland, right gland is pyramidal in shape and the left gland is semi lunar in shape. Adrenal gland divide into two parts, यानी कि ये जो ग्लैंड होती है ये क्या होती है, दो पार्ट में डिवाइड होती है। ठीक है, ऐसे दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, अंदर की तरफ बाहर की तरफ। ये जो आउटर पार्ट आपको दिख रहा है ये लगभग सत्तर से पचहत्तर परसेंट भाग होता है। कितना होता है, seventy to seventy five percent भाग होता है, जिसको कहते हैं adrenal Cortex. ठीक है, और जो आपको अंदर का पार्ट दिख रहा होगा इसका ये वाला पार्ट, ठीक है, ये क्या होता है लगभग 25 टू 30% होता है, जिसको बोलते हैं एड्रिनल मेडुला, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। तो हमारे जो बॉडी में adrenal gland होती है वो कितने पार्ट में डिवाइड होती है आगे जा करके, दो पार्ट में डिवाइड होती है। ऊपर का Cortex होता है, अंदर का होता है मेडुला, ठीक है। अब इन्हीं दोनों पार्ट्स के बारे में बात करेंगे और जितने भी हार्मोन सिक्रेट होते हैं इस ग्लैंड से वो इन्हीं दोनों पार्ट्स से सिक्रेट होते हैं, ठीक है। तो चलिए एक एक करके बात कर लेते हैं। पहले पढ़ेंगे adrenal gland के बारे में। जो adrenal gland होती है ये क्या होता है, इससे जो हार्मोन सिक्रेट होता है उसको कहते हैं कॉर्टिकॉइड्स हार्मोन, ठीक है। कॉर्टिकॉइड्स का मतलब क्या होता है, कॉर्टी का मतलब होता है Cortex, ठीक है, और कॉर्टेक्स का मतलब क्या होता है, स्टेरॉइड होता है, ठीक है। यानी कि जो हमारे Cortex पार्ट से हार्मोन सिक्रेट होता है उस हार्मोन का नेचर कैसा होता है, स्टेरॉइड होता है, ठीक है। वैसे स्टेरॉइड हार्मोन हमारे बॉडी में बहुत कम पार्ट से डिवाइड मतलब रिलीज होता है। लीवर भी क्या करता है, स्टेरॉइड हार्मोन का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। वैसे स्टेरॉइड हार्मोन का फॉर्मेशन कौन करता है, हमारी बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल पाए जाते हैं वो क्या करते हैं, इसके फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं, स्टेरॉइड के फॉर्मेशन में, ठीक है। तो स्टेरॉइड हार्मोन का सिक्रेशन कहाँ से होता है, Adrenal Cortex से होता है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। और स्टेरॉइड हार्मोन को ही कहा जाता है कॉर्टिकोकॉइड्स हार्मोन, ठीक है, ये चीज़ ज़रूरी है। और इसकी ओरिजिन कैसे होती है, मीजोडर्मल होती है। होता तो ये एक्टोडर्मल पार्ट है, लेकिन ओरिजिन कैसी दी है इसकी, मीजो दी गई है। और ये वाला पार्ट जो होता है Cortex वाला पार्ट, ये also divided into three parts. ये क्या होता है, आगे चल के तीन पार्ट्स में ये भी डिवाइड हो जाता है। जैसे ये हमारा दिया है पार्ट, बीच का क्या है मेडुला है, और ये जो ऊपर का पार्ट है ये तीन पार्ट में ये भी डिवाइड हो जाएगा ऐसे करके, ठीक है। सबसे ऊपर का जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं जोना ग्लोमेरुलस, ठीक है। क्या होता है, जोना ग्लोमेरुलस। और जो मिड वाला पार्ट होता है उसको कहते हैं जोना फैसिकुलेटा। और जो सबसे अंदर का भाग होता है जो मेडुला से अटैच होता है उसको कहते हैं जोना रेटिकुलरिस, ठीक है। ये तीन पार्ट होते हैं Adrenal Cortex के, और तीनों पार्ट से अलग अलग तरह के हार्मोन्स जो होते हैं वो सिक्रेट होते हैं, ठीक है। पेपर में चाहे आपको तीनों के अलग अलग नाम करके पूछ सकता है या फिर कुछ भी पूछ लेगा, ऑप्शन में आपको दे देगा अगर Cortex तो भी आप समझ जाइएगा। इन तीनों को जो फंक्शन होते हैं वो तीनों को मिला करके इसी का फंक्शन होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन में जिस तरह देगा आप उसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं जोना रेटिकुलरिस के बारे में। जो जोना रेटिकुलरिस होता है ये सबसे इनर पार्ट होता है, ठीक है। Cortex का इनर वाला पार्ट होता है जो मेडुला से अटैच होता है। इससे जो हार्मोन सिक्रेट होता है उसका नाम होता है सेक्स कॉर्टिकॉइड्स। कॉर्टिकॉइड्स का मतलब क्या होता है, कॉर्टी का मतलब Cortex और कॉइड्स का मतलब क्या होता है, स्टेरॉइड। इसको गोनाडो कॉर्टिकॉइड्स भी कहते हैं। इसका कहने का रीज़न क्या होता है, क्योंकि यहाँ से जो हार्मोन सिक्रेट होती है उसका नेचर कैसा होता है, वो होता है सेक्स हार्मोन, ठीक है। यानी कि यहाँ से जो हार्मोन सिक्रेट होते हैं उसका नाम है सेक्स हार्मोन। हमारी बॉडी में तीन जगह से सेक्स हार्मोन सिक्रेट होते हैं। पहला जो होता है, पहला होता है गोनैड। गोनैड का मतलब होता है टेस्टिस एंड ओवरी, ठीक है। तो टेस्टिस एंड ओवरी तो पता ही होगा आपको किससे सेक्स हार्मोन सिक्रेट होते हैं। दूसरा होता है प्लेसेंटा।
प्लेसेंटा जो होता है वो क्या होता है, एक जो मतलब प्रेग्नेंट वीमेन होती है उनके पेट में जब बच्चा होता है तो बच्चा और माँ के जो मतलब बीच में एक बैरियर होता है उसी को बोलते हैं प्लेसेंटा, जिसके थ्रू क्या होता है बच्चे और माँ के बीच में क्या होता है न्यूट्रिएंट्स का वेस्टेज का क्या होता है ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। जो गंदगी जो भी गलत चीज़ें होती है बच्चे के पेट में वो माँ के पास पहुँच जाती है ताकि वेस्ट बाहर चला जाए और माँ के पेट में जितने भी मतलब क्या होता है ऑक्सीजन वगैरह हो गया और जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बच्चों को चाहिए होता है उसको बच्चे तक पहुँचाने का काम ये प्लेसेंटा ही करता है, ठीक है। तो प्लेसेंटा भी क्या करता है, सेक्स हार्मोन सिक्रेट करता है। तीसरा कौन सा हो जाता है, जेन जोना रेटिकुलरिस। ये किसका पार्ट है, Cortex का पार्ट है। Cortex किसका पार्ट है, किडनी का पार्ट है। यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो किडनी से क्या होता है सेक्स हार्मोन हमारा सिक्रेट होता है। पेपर में क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए आपको हर तरह से इसका आंसर देना आना चाहिए, ठीक है। फिर देखते हैं आगे। अब सेक्स हार्मोन जाहिर सी बात है दो तरह के हार्मोन होंगे, एक फीमेल सेक्स हार्मोन होगा, दूसरा होगा मेल सेक्स हार्मोन, ठीक है। अब मेल सेक्स हार्मोन कौन कौन से होते हैं, पहला होता है डीहाइड्रो एपी एंड्रोस्टेरोन जिसको कहते हैं डी एच ई ए, ठीक है। दूसरा क्या होता है डीहाइड्रो एपी एंड्रोस्टेरोन सल्फेट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है एंड्रोस्टेडायोन, ठीक है। ये क्या होता है the precursor of testosterone in humans, ठीक है। यानी कि अगर देखा जाए तो मेल सेक्स हार्मोन जो होता है वो कैसा होता है, टेस्टोस्टेरोन जो होता है वही होता है, ठीक है। यानी कि एंड्रोजन जो होता है क्या होता है, एंड्रोजन। याद रखिएगा मेल सेक्स हार्मोन कौन सा होता है, एंड्रोजन होता है। एंड फीमेल का देखते क्या होता है, female sex hormones are progesterone and estrogen, ये फीमेल सेक्स हार्मोन होता है। पेपर में क्वेश्चन बहुत आता है कौन सा फीमेल सेक्स हार्मोन है कौन सा मेल है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये प्रोजेस्टेरॉन एंड एस्ट्रोजन जो होता है वो कैसे होते हैं, वो फीमेल होते हैं, और जो एंड्रोजन होता है वो कैसा होता है, वो मेल होता है, ठीक है। बस इतना सा आपको याद रखना है। फिर क्या दिया, sex hormone of adrenal glands are suppress by sex hormone secreted by gonads. इसका मतलब ये होता है कि जो गोनेड के द्वारा सेक्स हार्मोन सिक्रीट होता है, अब क्या ये किससे किसके द्वारा सिक्रीट हुआ है, ये सिक्रीट हुआ है गोनेड के द्वारा, ठीक है। अब ये हमारा है जोना रेटिकुलरिस, इससे भी क्या हुआ, यही सेम हार्मोन सिक्रीट होता है, यानी कि सेक्स हार्मोन इससे भी सिक्रीट होता है, ठीक है। अब क्या होगा, जो गोनेड के द्वारा सेक्स हार्मोन सिक्रीट होता है वो क्या कर देता है, इसके सेक्स हार्मोन को सप्रेस कर देता है। सप्रेस मतलब होता है उसके प्रभाव को दबा देना, ठीक है। इसके प्रभाव को क्या कर देता है, कम कर देता है। किस कौन कम कर देता है, गोनेड का जो सेक्स हार्मोन होता है, यानी कि जो गोनेड्स के द्वारा सेक्स हार्मोन सिक्रीट होते हैं उनका प्रभाव, उनका इफेक्ट ज़्यादा होता है कंपेयर टू इसके, ठीक है। बस यही इसका मतलब है। दूसरी लेयर देखते हैं, दूसरी लेयर क्या कहता है, दूसरा लेयर है जोना रेटी सॉरी फेसिकुलेटा। तो जोना फेसिकुलेटा जो होता है वो मिड लेयर होती है। अब इससे जो हार्मोन सिक्रेट होते हैं उसको कहते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। अब देखिए इसका भी मतलब तोड़ फोड़ के निकालते हैं। कॉर्टिक मतलब समझ में आ ही गया होगा, Cortex होता है, है ना। और इसका कॉइड्स का मतलब क्या होता है, स्टेरॉइड होता है। एंड ग्लूको का मतलब क्या होता है, ग्लूकोज होता है, ठीक है। यानी कि ऐसा ऑर्गन, यानी कि ऐसा पार्ट हमारी बॉडी का जो क्या करता है, ग्लूकोज सिक्रेट करने में हेल्प करता है। यानी कि Cortex का पार्ट है, आपको यहाँ से नाम समझ के में आ जाएगा, ठीक है। इसको कॉर्टिसोल भी कहते हैं, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स को ही कॉर्टिसोल कहते हैं। ये हमारे मिड वाले पार्ट यानी कि जोना फेसिकुलेटा से सिक्रीट होता है, इसका मेन काम होता है ग्लूकोज सिक्रीट करना, लेकिन ये हमेशा ग्लूकोज नहीं सिक्रीट करता। कब करता है? जब हम स्ट्रेस में होते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसको स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये पेपर में क्वेश्चन आ सकता है, स्ट्रेस हार्मोन किसको कहते हैं? जोना फैसिकुलेटा को कहते हैं। अगर ऑप्शन में नहीं है तो कॉर्टेक्स ऑप्शन में हो जाएगा, तो याद रखिए कॉर्टेक्स को कहेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब जाहिर सी बात, अगर आप स्ट्रेस में होते हैं तो हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। तो एनर्जी कहाँ से सिक्रेट होगी? ऑब्वियस सी बात है, हमारी बॉडी में जो ग्लाइकोजन होते हैं, प्रोटीन होते हैं, लिपिड्स होते हैं, वहाँ से एनर्जी रिलीज़ होती है। अब एनर्जी को चेंज करें कैसे मिलेगी? ग्लूकोज के फॉर्म में एनर्जी मिलेगी ना। तो ग्लाइकोजन जो होता है हमारे लीवर में स्टोर होता है, ठीक है। ग्लाइकोजन चेंज होगा ग्लूकोज में। अब ग्लाइकोजन टूटेगा तो ग्लाइकोजन के टूटने की जो क्रिया होती है उसको बोलते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस। ग्लाइकोजन के नाम से अगर देखा जाए तो क्या है, पूरा ग्लाइकोजन, यहाँ तक स्पेलिंग सेम है ना, ग्लाइकोजन, बस आगे क्या लग गया है, लाइसिस। क्योंकि लाइसिस का मतलब होता है ब्रेक होना, यानी कि टूटना, ठीक है। साइंस में जहाँ भी लाइसिस मिल जाए वहाँ समझ जाइए अब टूट रही वो चीज़, ठीक है। तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस का मतलब होता है ग्लाइकोजन का टूटना। और टूटती किस में है? ये ग्लूकोज में टूटती है। और ये ग्लूकोज जाके स्टोर किसमें होता है? हमारे ब्लड में होता है, ठीक। यहाँ पर क्या प्रोटीन है, अब प्रोटीन भी लीवर में स्टोर हुए रहती है, ये भी टूटती है। अब प्रोटीन का टूटना है तो ऑब्वियस सी बात प्रोटियोलाइसिस हो जाएगा। ये भी किसमें टूट जाएगी? पहले तो अमाइनो एसिड में टूटती है, फिर ग्लूकोज उससे बन जाता है, ठीक। तो ग्लूकोज में टूट गई, ये भी हमारे ब्लड में पहुँच जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या है? लिपिड, ठीक है। लिपिड क्या होती है? ये भी टूटेगा, तो लिपिड का टूटना होगा लाइपोलाइसिस। ये भी क्या होगा? ये बनाता है हमारा ग्लूकोज। अब ग्लूकोज टूट के कहाँ जा रहा है? हमारे ब्लड में जा रहा है। आपको पता ही हो ब्लड में क्यों जाता है, क्योंकि हमने रेस्पिरेशन पढ़ा था कि हमारी बॉडी को जब भी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो उसकी एनर्जी कहाँ से मिलती है, क्या होता है, वो चीज़ आप देख सकते हैं वीडियो में, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो क्या होता है, ये तीनों चीज़ें जो ब्लड में हमारे जा रही है ग्लूकोज, तो इससे आपको एक चीज़ समझ में आएगा, बॉडी में जो हमारा ब्लड होता है उस ब्लड में क्या हो गया, ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है। यानी कि जोना फैसिकुलेटा से जो हार्मोन सिक्रेट होता है कॉर्टिसोल और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स होता है, ये स्ट्रेस के दौरान क्या करता है, ग्लूकोज का सिक्रीशन करता है, जिससे ब्लड में क्या होता है, शुगर लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। और एक चीज़ और भी समझ में आ गई होगी, अगर इसका सिक्रेशन बहुत ज़्यादा होता है, इस हार्मोन का सिक्रेशन अगर बहुत ज़्यादा होगा तो ब्लड में क्या होगा, शुगर लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां भी हो सकती हैं। और इसका सिक्रेशन अगर कम होगा तो भी क्या होगा, बहुत इसके साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो स्ट्रेस लेना इसलिए कहते हैं गलत चीज़ होती है, क्योंकि स्ट्रेस के दौरान क्या होता है, बॉडी में बहुत ज़्यादा ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से डायबिटीज़ वगैरह होने के चांस बहुत होते हैं, वेट बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है, ठीक है। यही सब देखते मिलता है। तीसरा क्या है, जोना ग्लोमेरुलस है, ठीक है। जोना ग्लोमेरुलस जो होता है वो सबसे बाहर का पार्ट होता है, ठीक है, सबसे आउटर लेयर होती है। ये जो सिक्रेट करता है हार्मोन उसका नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। कॉर्टी का मतलब कॉर्टेक्स, कॉइड का मतलब स्टेरॉइड और मिनरलो का मतलब मिनरल होता है, ठीक है। तो हमने कितने पढ़े, एक तो पढ़ा सेक्स कॉर्टिकॉइड्स, दूसरा क्या पढ़ा था हम लोगों ने ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, और तीसरा क्या पढ़ा हम लोगों ने, तीसरा पढ़ा मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ठीक है। तीनों कहाँ कहाँ से सिक्रेट होते हैं हमने अच्छे से पढ़ लिया, ठीक है। इसके नाम में इसका पूरा अर्थ छिपा हुआ है।
तो देखते हैं इसका मतलब ये जो होता है हमारा मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ये हमारी बॉडी में जो एल्डोस्टेरोन होता है वही होता है, ठीक है। यानी कि जो एल्डोस्टेरोन होता है वो मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स हार्मोन ही होता है, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई ना, क्योंकि पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सा क्या है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स हार्मोन है, तो ऑप्शन दे सकता है एल्डोस्टेरोन। ध्यान रखिएगा, ये ये आ सकता है कि एल्डोस्टेरोन किसके द्वारा सिक्रेट होता है, तो जोना ग्लोमेरुलस के द्वारा होता है। अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो कॉर्टेक्स दे देगा, कॉर्टेक्स नहीं है तो किडनी दे सकता है, ठीक है। अब देखते हैं इसका काम क्या होगा। नाम से लग रहा है मिनरल, तो जाहिर सी बात है मिनरल का बॉडी में हमारे क्या करेगा, अच्छा खासा बैलेंस बना के रखे। कौन कौन से मिनरल्स, सोडियम एंड पोटेशियम, ठीक है। क्या करता है, aldosterone regulates ion of sodium and potassium, यानी कि बॉडी में हमारे सोडियम और पोटेशियम जो आयन होता है उसके बैलेंस, उसके बॉडी, उसके क्या करता है, उसके, उसको बैलेंस करके रखता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है, aldosterone absorb sodium ion from DCT. DCT क्या होता है, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। हम लोगों ने जब किडनी पढ़ा था तो वहाँ पर आपने देखा होगा जब नेफ्रॉन्स थी उसके अंदर में देखा था स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है, घुमावदार स्ट्रक्चर देखा होगा ऐसे करके ना। तो ये जो थी ये डीसीटी, यहाँ पीछे जो स्ट्रक्चर था ये डीसीटी ऊपर था, ठीक है। तो डीसीटी जो होता है ये आगे जाके किस पे खुलता है, ये खुलता है कलेक्टिंग डक्ट में। ऐसे स्ट्रक्चर में देखा था ना, ऐसे घुमावदार था पूरा स्ट्रक्चर ऐसे, ठीक है। तो ये डीसीटी वाला पार्ट था, यानी कि डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, यानी कि जो पिछला वाला भाग था उसको कहते हैं डीसीटी, ठीक है। तो जो डीसीटी होता है यहाँ से क्या करता है, सोडियम आयन को ये क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। क्यों एब्जॉर्ब करता है, इस हार्मोन की वजह से करता है, ठीक है। तो हमारी बॉडी में अगर सोडियम आयन की कमी होने लगती है तो क्या होता है, ये हार्मोन सिक्रेट होने लगता है, ठीक है। और ये क्या करेगा, जाकर के डीसीटी के पास क्या करेगा, उसको स्टिमुलेट करेगा सोडियम आयन को एब्जॉर्ब करने के लिए। सोडियम आयन को एब्जॉर्ब किया जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है पोटेशियम आयन को बॉडी से बाहर निकाला जाएगा, ठीक है। क्योंकि सोडियम और पोटेशियम का जो अगर देखा जाए मतलब उनका जो वो होता है डायरेक्शन होता है हमेशा अपोजिट ही होता है, ठीक है। तो एक चीज़ क्लियर हो गई ना, इसका मेन पहला काम क्या होता है, सोडियम आयन के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। यानी कि जब भी हमारे बॉडी में क्या होता है, पानी की कमी हो गई या सोडियम आयन की कमी हो गई, तो ये क्या करेगा, ये हार्मोन सिक्रेट हो जाएगा और बॉडी में क्या करेगा, सोडियम लेवल को बैलेंस करने का काम करेगा। दूसरा क्या है, एल्डोस्टेरोन, हाँ ये तो पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्या है, it maintains osmotic pressure. Osmotic pressure का मतलब होता है ये क्या करेगा हमारी बॉडी में ऑक्सीजन के बैलेंस को, मतलब जो बॉडी में हमारे वाटर होता है उसके लेवल को भी बना के रखेगा, ठीक है। फिर क्या है, ब्लड प्रेशर, यानी कि जो ब्लड के अंदर जो प्रेशर होता है उसको भी ये कंट्रोल करता है। फिर कहते हैं बॉडी फ्लूइड, यानी कि हमारे बॉडी में जितने फ्लूइड्स पाए जाते हैं, यानी कि जो फ्लूइड का मतलब होता है तरल पदार्थ, ठीक है, उनको भी क्या करता है, मेंटेन करके रखता है, इसलिए इसका नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ठीक है। So it is called salt retaining hormone, इसको सॉल्ट रिटेनिंग हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि क्या करता है, बॉडी में सॉल्ट के बैलेंस को भी बना के रखता है। It also balances water level in our body, हमारे बॉडी में वाटर का जो लेवल होता है उसको भी बैलेंस करने में कौन हार्मोन हेल्प करता है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स करता है, ठीक है। क्योंकि वाटर में भी क्या होते हैं, बहुत सारे हार्मोन्स यानी कि बहुत सारे क्या होते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, रास। रास आपने पढ़ा होगा क्या होता है, renin angiotensin aldosterone system control mineralocorticoids, यानी जो मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स होता है इसको कंट्रोल करने का काम कौन करता है, रास करता है। आपने पढ़ा होगा ना, जब मैंने किडनी पढ़ाया था तो आपको रास की मैकेनिज्म जो होती है वो अच्छे से समझाई थी कि रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन हार्मोन होता क्या है। यहाँ पर जो रेनिन दिया है, आपको ये चीज़ ध्यान होगी, मैंने बताया था एक रेनिन ये भी होता है, ठीक है, डबल एन वाला। जो डबल एन वाला रेनिन होता है ये हमारे स्टमक में पाया जाता है, ठीक है। कहाँ होता है, हमारे स्टमक में होता है। ये मिल्क के डाइजेशन में हेल्प करता है। और जो सिंगल एन वाला रेनिन होता है ये हमारी किडनी में होता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इससे भी बन जाता है कभी कभी। फिर क्या दिया है, hyper secretion of aldosterone cause Conn's disease. Conn's का मतलब होता है ये एक डिजीज़ होती है जिसमें क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है अगर इसका सिक्रीशन ज़्यादा हो जाता है तो आपको ये चीज़ पता है कि सोडियम आयन को इस क्या करता है, एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है ना, तो सोडियम आयन की मात्रा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अगर सोडियम का लेवल बढ़ जाता है हमारे ब्लड में तो क्या होगा, ब्लड का प्रेशर क्या होगा, बढ़ेगा ना, क्योंकि कंसनट्रेशन उसमें अगर नमक की मात्रा, सोडियम का मतलब क्या होगा, अगर बॉडी में ब्लड के अंदर आयंस बहुत ज़्यादा बढ़ गए तो कंसनट्रेशन ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से ब्लड का प्रेशर भी बढ़ जाएगा, ठीक है। और जी एफ आर का मतलब होता है ग्लोमेरुलर जो फिल्ट्रेशन रेट होता है वो भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि ब्लड इसका मतलब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट का मतलब होता है जो हमारे बॉडी में ग्लोमेरुलस होता है किडनी के पास, वो क्या करता है, ब्लड को फिल्टर करने का काम करता है। अब जितने ज़्यादा इसके अंदर आयंस आएंगे उतना ज़्यादा वो क्या करेगा, उतने ज़्यादा उसको फिल्ट्रेट करने की कोशिश करेगा, जितना स्पीडली करेगा ना किडनी पे उतना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। फिर कहते हैं सोडियम आयन इंक्रीजेस, ऑब्वियस सी बात है अगर ये इसका हाइपर सिक्रेशन होता है, हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा, ठीक है, किसी भी चीज़ की ज़्यादा सिक्रेशन होगा तो जाहिर सी बात है सोडियम आयन तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि इसका काम ही होता है सोडियम आयन को एब्जॉर्ब करना, तो अगर बढ़ गया तो सोडियम आयन भी बढ़ जाएगा, ठीक है। अब इसका हाइपो सिक्रेशन क्या करता है, हाइपो मतलब होता है कम, अगर एल्डोस्टेरोन कम मात्रा में सिक्रेट होगा तो जाहिर सी बात है बॉडी में क्या हो जाएगा, सोडियम आयन की कमी हो जाएगी। अब सोडियम आयन की कमी है तो ब्लड का कंसंट्रेशन कम हो जाएगा, जिससे ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, जी एफ आर यानी कि ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट भी कम हो जाएगी और सोडियम आयंस भी डिक्रीज हो जाएंगे, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, पिगमेंटेशन हो जाता है, ठीक है। पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम आ जाती है, चेहरे में होते हैं ना स्किन में अजीब से चेहरे का कलर हो जाता है, तो पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। धब्बे टाइप का हो नहीं जाता स्किन में, क्योंकि पानी वगैरह की जब कमी होती है तो अक्सर ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो एक चीज़ क्लियर होगी ना। अब जरा हम लोग बात कर लेते हैं रास मैकेनिज्म के बारे में कि ये रास फंक्शन कैसे करता है। किडनी में जब मैंने पढ़ाया था तो अच्छे से बताया था, लेकिन मैं फिर से बता देती हूँ इसको। इस डायग्राम को देखिए भी सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। रास का, रास के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग ना कि रास का फंक्शन क्या होता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये हमारा लीवर है, ठीक है। लीवर ने क्या किया, एंजियोटेंसिनोजन का फॉर्मेशन कर दिया। देखिए जिस भी नाम के आगे नोजन लगता है समझिए वो कैसा होता है, वो होता है इनएक्टिव फॉर्म में, ठीक है। मोस्टली कैसे होते हैं, हमारे ब्लड में भी होता है ऐसे, और हमारे क्या होता है अगर देखा जाए स्टमक में भी होता है ना पेप्सिनोजन, वो कैसा होता है इनएक्टिव फॉर्म में। तो एंजियोटेंसिनोजन जो होता है वो भी कैसा होता है, इनएक्टिव फॉर्म में ही होता है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। तो लीवर ने क्या किया, एंजियोटेंसिनोजन बनाया और ब्लड में इसको भेज दिया।
अब इधर किडनी है, किडनी ने क्या किया, बनाया रेनिन और किस कहाँ भेज दिया, ब्लड में। अब जैसे ही ब्लड में ये इसको मिलेगा एंजियोटेंसिनोजन को क्या करेगा, इसको करेगा एक्टिवेट, क्योंकि ये कैसा है, इनएक्टिव फॉर्म में है। इसको एक्टिवेट कौन करेगा, रेनिन करता है एक्टिवेट। यानी कि मेन काम रेनिन का क्या होता है, एंजियोटेंसिनोजन को एक्टिवेट करना, जो कि लीवर के द्वारा बनाया जाता है। अब जैसे ही एक्टिवेट होगा, इसके नाम से नोजन जो ओजन लगा होता है वो हट जाता है, क्या हो जाता है, एंजियोटेंसिन फर्स्ट। अब एंजियोटेंसिन फर्स्ट ब्लड के साथ फ्लो होता जा रहा है आगे आगे, जैसे ये पहुंचता है लंग्स के पास, वहाँ पर क्या होता है, लंग्स में आपको दिख रहा होगा एक यहाँ से हार्मोन निकलती है जिसका नाम होता है ए सी ई। ए सी ई का मतलब होता है angiotensin converting enzyme. Angiotensin converting enzyme क्या करता है, इसको चेंज कर देगा एंजियोटेंसिन सेकंड में, ठीक है। अभी क्या है, ये एक्टिवेट होता है और ये जा कहाँ पहुँच जाता है, adrenal gland के पास, जो कि हमारी किडनी के ऊपर पाई जाती है, ठीक है। और वहाँ पे जाकर क्या करेगा, ये सिक्रेट करवाएगा एल्डोस्टेरॉन को, ठीक है। आपको फंक्शन समझ में आ रहा है कहाँ कहाँ कैसे हो रहा है ना, तो एल्डोस्टेरॉन के पास जाता है adrenal gland के पास और क्या सिक्रेट करवाता है, एल्डोस्टेरॉन सिक्रेट करवाता है। अब ये एल्डोस्टेरॉन कहाँ जाएगा, ये हमारी किडनी के पास जाएगा और क्या करेगा, जा करके जो डीसीटी होता है यानी कि डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स होता है, वहाँ से क्या करेगा, सोडियम आयन को एब्जॉर्ब करने का काम करता है, साथ ही साथ वाटर को भी एब्जॉर्ब करने का काम करता है, ठीक है। तो इसका फंक्शन समझ में आया कैसे कहाँ से स्टार्ट होता है, कहाँ तक इसका फंक्शन चलता है। ये होती है रास मैकेनिज्म, यानी कि रास की क्रियाविधि यही होती है, ठीक है। क्लियर हो गया। ये किडनी में भी टॉपिक है और ये इसमें थोड़ा सा दिया था तो मैंने इसलिए आपको समझा दिया। तो एंजियोटेंसिनोजन जो सेकंड होता है वो adrenal gland में क्या करता है, एल्डोस्टेरॉन को भी सिक्रेट करवाने में हेल्प करता है। साथ ही साथ इसका एक काम और होता है, ये वैसो कंस्ट्रिक्टर का भी काम करता है। वैसो कंस्ट्रिक्टर का मतलब होता है ब्लड वेसल को सिकोड़ना। जैसे ब्लड वेसल्स क्या होती है, ऐसे नली होती है हमारे, मतलब होती है ना ब्लड की, ऐसे नलियाँ पाई जाती है जिसको आर्टरीज कहते हैं और वेन्स कहते हैं, यानी कि धमनी और शिरा कहते हैं ना, जहाँ पर ब्लड क्या आता है बहता रहता है ना, तो इसको सिकोड़ने का यानी कि इसकी नली को पतला करने का भी काम कौन करता है, एंजियोटेंसिन सेकंड करता है, ठीक है। तो ये तो हो गया रास मैकेनिज्म, यानी कि हमने अच्छे से पूरा जितना भी Cortex वाला पार्ट था उसको अच्छे से देख लिया, ठीक है। अब किसकी बात करेंगे हम लोग, अब बात करेंगे मेडुला वाले पार्ट की। ये डायग्राम दिख रहा होगा आपको, यही डायग्राम है, ठीक है। ये मेडुला वाला पार्ट है अंदर वाला, और बाहर देखिए तीनों लेयर होती है। सबसे ऊपर क्या है, जोना ग्लोमेरुलोसा, बीच में क्या फैसिकुलेटा, और सबसे अंदर क्या है रेटिकुलरिस। ये क्या सिक्रेट करता है, सबसे अंदर का होता है ये करता है सेक्स हार्मोन, और बीच वाला क्या सिक्रेट करता है, ये सिक्रेट करता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, और सबसे बाहर का करता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ठीक है। तीनों के नाम समझ में आ गए। और सबसे ऊपर, इसके सबसे ऊपर कवरिंग होती है कैप्सूल की, ये प्रोटेक्टिव लेयर होती है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर तो इसका ऐसे हो गया। अब बात करेंगे हम लोग मेडुला के बारे में, ठीक है, यानी कि एड्रीनल मेडुला के बारे में बात करते हैं।
इसकी ओरिजिन कैसी होती है? एक्टोडर्मल। Cortex बाहरी पार्ट था, उसकी ओरिजिन मीजोडर्मल थी, ये अंदर का पार्ट है, इसकी ओरिजिन कैसी है? एक्टोडर्मल होती है, ठीक है। Made up of chromaffin cell, ठीक है, यानी कि ये जो मेडुला वाला पार्ट होता है वो क्रोमोफिन सेल से मिलकर बनी होती है। They control by nervous system. हाँ, एक चीज़ बताना भूल गए, जो Cortex होता है उसमें जितने भी फंक्शन होते हैं, जो भी हार्मोन सिक्रेट होता है उसको कंट्रोल करने का जो काम होता है वो हमारा करता है एंडोक्राइन ग्लैंड, ठीक है। कौन करता है? एंडोक्राइन ग्लैंड करता है। आपको पता ही होगा एंडोक्राइन ग्लैंड का भी कौन सा पार्ट, जो हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है ना A C T H, adrenocorticotropic hormone, ये क्या करता है? adrenal gland के Cortex वाले पार्ट को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो हमारा Cortex वाला पार्ट होता है वो एंडोक्राइन ग्लैंड के द्वारा कंट्रोल में रहता है और जो मेडुला वाला पार्ट होता है वो नर्वस सिस्टम के द्वारा कंट्रोल में रहता है, ठीक है। ये ये तो मेन मेन पॉइंट हो गए। अब देखिए क्या करता है, ये जो मेडुला वाला पार्ट होता है ये दो हार्मोन सिक्रेट करता है। एक होता है एड्रीनालिन, जिसको हम लोग Epinephrine भी कहते हैं, दूसरा होता है नॉर एड्रीनालिन, जिसको हम लोग कहते हैं Nor-epinephrin, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं थ्री एफ हार्मोन, क्योंकि ये क्या करता है? इमरजेंसी के टाइम ही सिक्रेट होता है। इमरजेंसी का मतलब होता है कि जैसे कोई भी डरी हुई चीज़ आपने सामने देख ली, अचानक से क्या होता है, अंधेरे में आप जाने पर डर जाते हैं, या कोई भी छिपकली आपने देख ली, कॉकरोच आपने देख लिया, डर लगता है ना, या सांप देख लिया आपने, तो ये सब क्या होता है? इमरजेंसी कंडीशन, जिस टाइम पे आपको डर लगने लगता है, ठीक है। तो इसको थ्री एफ हार्मोन भी कहते हैं। एफ का मतलब होता है थ्री एफ का, ए का मतलब होता है फियर, यानी कि डर जाना। सामने आपने सांप देखा, आप डर गए। फाइट, आपने सांप देखा, अब जाहिर है सांप से कोई लड़ेगा तो नहीं, लेकिन अगर कोई व्यक्ति आपके सामने आता डरावना तो क्या करेंगे आप? उससे डरेंगे। दूसरा नंबर उससे फाइट करेंगे। तीसरा फ्लाइट, भाग जाएंगे, ठीक है। या तो लड़ेंगे या तो भागेंगे, लेकिन पहली क्रिया क्या होगी? फियर, आप डरेंगे ज़रूर उस चीज़ से, ठीक है। तो फियर, फाइट, फ्लाइट, तीन एफ, इसलिए इसका नाम होता है थ्री एफ हार्मोन, ठीक है। कभी भी हम इमरजेंसी कंडीशन में होते हैं तो ये थ्री एफ ही होते हैं, या तो हम उससे लड़ते हैं तो उससे भाग जाते हैं। और इसको फोर एस हार्मोन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? एक एस का मतलब होता है स्ट्रेस, दूसरा का मतलब होता है सॉल्ट, तीसरे का मतलब होता है शुगर, चौथे का मतलब होता है सोर्स ऑफ एनर्जी। अब देखिए इसका मतलब समझाते क्या होता है। स्ट्रेस का मतलब होता है इमरजेंसी कंडीशन में होता है तो जाहिर सी बात है स्ट्रेस होगी। सॉल्ट यानी कि बॉडी में सॉल्ट का सिक्रेशन करता है। अब इमरजेंसी कंडीशन में क्या होता है, हमको ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है तो शुगर भी सिक्रेट करेगा। सोर्स ऑफ एनर्जी यानी कि हमारे बॉडी में उस टाइम जो एनर्जी चाहिए होती है वो एनर्जी भी क्या करता है, प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो चारों चीज़ें इसके बारे में हमने समझ ली। इसको फोर एस क्यों कहते हैं, इसको थ्री एफ क्यों कहते हैं, ठीक है। बस एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसका जो फंक्शन होता है सबसे मेन क्या होता है, पहला होता है it increase B M R. B M R का मतलब होता है बेसल मेटाबॉलिक रेट, ठीक है। क्या होता है? बेसल मेटाबॉलिक रेट, ये इसका फंक्शन, ये इसका नाम होता है, फुल फॉर्म है इसका, ठीक है। तो बेसल मेटाबॉलिक रेट इंक्रीज कर देता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर हम कोई चीज़ खाते हैं, भोजन हमने किया, वो भोजन बहुत जल्दी डाइजेस्ट होकर ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है, ऊर्जा में कन्वर्ट हो गया। वो ऊर्जा जो बनी है हमारी बॉडी के अंदर वो बहुत जल्दी यूटिलाइज हो जाए हमारे द्वारा, ठीक है। तो यानी कि क्या हो गया, हमारा बीएमआर अच्छा खासा बहुत तेज़ है। जिसका बीएमआर बहुत तेज़ होता है वो कितना भी ज़्यादा खाना खा ले, ठीक है, बहुत ज़्यादा खाना खाएंगे तो भी उनका वेट नहीं बढ़ता है, क्योंकि उनका बीएमआर बहुत तेज़ होता है। उनका फूड जो होता है जल्दी जल्दी एनर्जी भी चेंज होता है, एनर्जी क्या होती है बहुत जल्दी बर्न हो जाती है, यानी कि बहुत जल्दी यूटिलाइज हो जाती है उनकी बॉडी के द्वारा, और उनके क्या होता है मोटापा नहीं बढ़ता है, ठीक है। यही होता है बीएमआर इंक्रीज, यानी कि जिसका बीएमआर अधिक होता है, मतलब देखो मीडियम में तो सही है, जिसका बहुत ज़्यादा अधिक होता है वो क्या होगा, आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं फिर भी कैसे रहते पतले दुबले ही रहते हैं। उसका रीज़न यही होता है क्योंकि उन्होंने जो खाना खाया होता है वो बहुत जल्दी ही क्या होता है डाइजेस्ट होकर के किस में कन्वर्ट हो जाता है, ऊर्जा में, और ऊर्जा बहुत जल्दी बर्न हो जाती है, यानी कि ऊर्जा क्या होती है बहुत जल्दी ही खत्म हो जाती है। तो बॉडी में वेट यानी कि उनका मोटापा नहीं बढ़ने पाता। दूसरा क्या होता है, अगर बीएमआर कम हो जाए तो क्या होगा, बीएमआर कम हो जाएगा तो डाइजेशन, जो खाना हमने खाया है वो ऊर्जा के फॉर्म में जब कन्वर्ट होता है तो एनर्जी जो होती है वो जल्दी से क्या होगी, यूटिलाइज, यानी कि जल्दी से बर्न नहीं होगी, यानी कि जल्दी से खर्च नहीं होगी ऊर्जा। और जब ऊर्जा खर्च नहीं होगी बॉडी में, यानी कि फैट जितने भी है प्रोटीन है सब कुछ इकट्ठा हुआ रहेगा, ठीक है, जल्दी ऊर्जा के फॉर्म में हमारी बॉडी से खर्च नहीं होगा, जिसकी वजह से क्या होगा हमारा वेट बढ़ जाता। ऐसा होता है ना, बहुत लोग बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाते फिर भी उनका वेट क्या होता है आवश्यकता से अधिक बढ़ने लगता है, ठीक है। और ऐसा कब होता है, जब हम स्ट्रेस में होते हैं, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो इसका मेन फंक्शन क्या हो गया Epinephrine Nor-epinephrin का, पहला होता है बीएमआर को इंक्रीज करता है, दूसरा हार्ट कॉन्ट्रैक्शन रेट इंक्रीजेस, यानी कि जो हार्ट होता है हमारा हृदय का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, हमने पढ़ा था ना हृदय के बारे में, क्या पढ़ा था, जो हमारा हार्ट होता है वो क्या होता है फोर चैम्बर होता है ना, इसमें क्या होता है कॉन्ट्रैक्शन होता है, रिलैक्सेशन, यानी कि बस सिकुड़ता है एक बार फैलता है। तो हार्ट में जो कॉन्ट्रैक्शन की प्रोसेस होती है उसको इंक्रीज करने में भी कौन हेल्प करता है, Epinephrine. तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो हमारा हार्ट होता है उसके फंक्शन पे किसका इफेक्ट पड़ता है, किडनी का इफेक्ट भी पड़ता है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि हार्ट रेट को इंक्रीज करने में क्या किडनी का इफेक्ट पड़ता है। सोचने में लगे कि किडनी का कोई फंक्शन हो ही नहीं सकता, क्योंकि ब्रेन तो कर सकता है लेकिन किडनी कैसे करेगी। तो आपको आज क्लियर हो गया होगा कि किडनी भी करता है और किडनी का कौन सा पार्ट करता है, मेडुला वाला पार्ट करता है, ठीक है, वो भी कौन सा, Epinephrine एंड Nor-epinephrin, ठीक है। फिर क्या दिया, रेस्पिरेटरी रेट इंक्रीजेस, यानी कि जो रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है वो भी बढ़ने लगती है। देखिए अब क्या होता है, अगर आपने कोई चीज़ देख लिया, मान लीजिए आपने क्या देख लिया, आपने देख लिया सांप, आपने अगर सांप देखा है तो जाहिर सी बात क्या होगी, आपका क्या होगा, हार्ट कॉन्ट्रैक्शन रेट, यानी कि आपकी हार्ट बीट अपने आप ही बढ़ जाएगी, जाहिर सी बात है ना, बढ़ जाएगी। रेस्पिरेटरी रेट क्या होगी, वो भी बढ़ जाएगी, यानी कि श्वसन की दर क्या होगी, आप बहुत तेज जल्दी सांस लेने लगेंगे। वैसोडाइलेशन ऑफ ब्लड वेसल्स, यानी कि जो ब्लड की वेसल्स होती हैं वो क्या करेगा, फैल जाएगा। वैसो डायलेशन मतलब क्या होता है, फैलना, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन मतलब होता है सिकुड़ना, डायलेशन मतलब होता है फैलना, ठीक है। अब क्या होगा, जाहिर सी बात है ब्लड क्या होगा, ब्लड की जो वेसल्स होती है, यानी कि जिसके अंदर ब्लड बहता है, आर्टरीज और वेन्स की बात कर रहे हैं, वो क्या होगा, वो डायलेट हो जाएगा, यानी कि फैलने लगेगा, ठीक है। क्योंकि हार्ट क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, तो जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा तो जाहिर से ब्लड बाहर की तरफ जाएगा ना, और ब्लड बाहर की तरफ कहाँ जाएगा, आर्टरीज में जाएगा या तो वेन्स में जाएगा, तो जाहिर सी बात वो क्या होगी, डायलेट होंगी, यानी कि फैल जाती है। प्यूपिल डायलेट, प्यूपिल का मतलब जो हमारी आँखें होती हैं ऐसे, यहाँ पर क्या ऐसे आँख होती है ना, ये जो होता है ब्लैक कलर का, यहाँ पर इसके बीच वाला पार्ट, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, जिसकी वजह से हमारी आंखों का रंग पता चलता है प्यूपिल की वजह से। तो क्या होता है, प्यूपिल सॉरी प्यूपिल के अंदर ही क्या होगा, लाइट फ्लो होती है, आइरिस की वजह से आंखों का कलर पता चलता है। जो बीच में दिख रहा है वो वाइट कलर का पार्ट, ये होता है आपको प्यूपिल, जहाँ से लाइट अंदर की तरफ एंटर करती है, ठीक है। ये प्यूपिल जो होता है यही क्या करती है, लाइट के अमाउंट को क्या करती है, बैलेंस करती है, कितना बॉडी हमारी आंखों के अंदर लाइट जाना चाहिए, कितना नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो प्यूपिल क्या हो जाएगा, डायलेट। अभी देखिए कुछ आपने देख लिया अचानक से क्या हो जाती है, अपनी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है, अपने आप बड़ी हो जाती है, फैल जाती है आंखें, तो यानी कि आपका प्यूपिल क्या हो जाएगा, डायलेट हो जाएगा, ठीक है। ये जितना भी चीज़ें मैं बता रही हूँ, ये कब बता रही हूँ, स्ट्रेस की कंडीशन में, यानी कि स्ट्रेस यानी कि आप जब इमरजेंसी कंडीशन में होते हैं, मीन्स यानी कि जब भी आपने कोई भी चीज़ देख ली डरावनी या फिर डरने वाली कोई चीज़ भी देखी आपने, तो यही चीज़ें हमारे साथ एक्चुअल में होती हैं। अगर आप सोच करके देखें तो याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने कुछ हार्ट बीट कब बढ़ती है, जाहिर सी बात हम किसी को देख लेंगे डर जाएंगे काँप जाएंगे तो अपने आप हार्ट बीट बढ़ जाती है, होता है कि नहीं। कि मान लीजिए पेपर की डेट आ जाती है तो भी हार्ट बीट बढ़ जाती है, क्योंकि पेपर की भी एक तरह से क्या होता है, डर होता है हमारे अंदर, ठीक है। जरूरी नहीं कि इंसान से डर हो, किसी भी चीज़ का डर हो सकता है। रिस्पायरेशन रेट भी बढ़ जाएगी, अपने आप क्या होता है, सांस फूलने लगते हैं, हम लोग तेज़ तेज़ सांस लेने लगते हैं, होता है ना। और जो ब्लड का वेसल्स होती है उसका वैसोडाइलेशन, ये तो फिलहाल दिखता नहीं है, ये जो हमें समझना ही पड़ेगा कि ब्लड जो ब्लड वेसल्स होती हैं उसका क्या होता है, उसका भी मतलब एरिया यानी कि ये क्या होता है, बड़ा हो जाता है, ठीक है। प्यूपिल डायलेट, आंखें तो अपने आप बड़ी हो जाती है, तो आपने देखी होगी ना, कभी भी कुछ देखिए अंधेरे में कहीं भी आप गए तो अचानक से कोई सामने आता तो अपने आप चौंक करके हम अपनी आंखें बड़ी कर लेते हैं। ग्लाइकोजिनोलाइसिस, अब जाहिर सी बात है इस दौरान हमारे बॉडी को बहुत ज़्यादा ऊर्जा चाहिए होती है, तो इस वजह से ग्लाइकोजिनोलिसिस भी होगा, यानी कि ग्लाइकोजन का भी ब्रेकडाउन होगा, लाइपोलाइसिस होगा, लिपिड का भी ब्रेकडाउन होगा, और प्रोटियोलाइसिस होगा, यानी कि प्रोटीन का भी ब्रेकडाउन होगा। तो यानी कि हमारे बॉडी में ऊर्जा बहुत ज़्यादा बनेगी और खर्च भी होगी, इसी वजह से क्या होता है बी एम आर हमारा इंक्रीज होने लगता है, ठीक है। तो ओवरऑल आपको टॉपिक समझ में आई थिंक आ गया होगा कि जो एड्रीनालिन होता है और नॉर एड्रीनालिन होता है इसका काम क्या होता है, ठीक है। इसको इमरजेंसी हार्मोन क्यों कहते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो मेडुला वाला पार्ट होता है इसको हमारा नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है, और जो Cortex वाला पार्ट होता है उसको हमारा एंडोक्राइन ग्लैंड कंट्रोल करता है, ठीक है। एक बार इसके माध्यम से हम थोड़ा अच्छे से पूरा एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। अब देखिए क्या है आपको, ये हमारा दिख रहा होगा पिट्यूटरी ग्लैंड, छोटा सा दिख रहा है पिट्यूटरी ग्लैंड। यहाँ से क्या निकलता है, A C T H. A C T H का मतलब होता है एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन, जो कि हमने पिट्यूटरी ग्लैंड में अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। तो इसका मेन काम बस इतना होता है, ये जाता है adrenal gland के पास जाता है और उस Cortex वाले पार्ट को स्टिमुलेट करता है, ठीक है। स्टिमुलेट करके क्या करेगा, कॉर्टिसोल इंक्रीज करवाएगा, रिलीज करवाता है, स्टेरॉइड सिक्रेट करवाएगा, मिनरलोकॉर्टिकॉइड सिक्रेट करता है, ठीक है। और क्या क्या फंक्शन होता है वो हम अच्छे से देख चुके हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इधर हमारा होता है ये कौन सा पार्ट होता है, मेडुला वाला पार्ट। मेडुला वाले पार्ट से क्या निकलता है, एड्रीनालिन निकलता है, ठीक है। कब निकलेगा, इमरजेंसी कंडीशन में, यानी कि जब हमको कोई प्रॉब्लम आ जाती है या किसी भी चीज़ का डर आ जाता है, पेपर की डेट आ गई, या मान लीजिए किसी की अचानक से तबीयत ख़राब हो गई, हमने सुना घबरा गए, मतलब किसी भी चीज़ में जिसमें आपको घबराहट होती है देख करके आप चौंक जाते हैं, ठीक है। जैसे आपने पढ़ा होगा ना एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस पढ़े कि नहीं, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जितने भी एग्जाम्पल आते हैं ना, वो समझ जाइए आप एड्रीनालिन उस दौरान ज़रूर सिक्रेट होता है, ठीक है। क्योंकि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में क्या होता है, हम या तो घबराते हैं या तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं या चौंक जाते हैं, यही सब चीज़ें होती हैं ना। तो याद रखिएगा एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस जो भी होते हैं, यानी कि जितने भी विस्मयादिबोधक शब्द होते हैं उसके दौरान क्या होता है, यही हार्मोन सिक्रेट होता है। कौन सा? एड्रीनालिन हार्मोन, ठीक है। क्या क्या होता है इसका इस दौरान, देखिए क्या होता है इसके दौरान होता है डाइजेशन स्लो हो जाता है। ट्यूनल विजन, ट्यूनल विजन का मतलब होता है जो हमारी प्यूपिल होती है वो क्या होती है, फैल जाती है। अब जब फैल जाएगी तो ब्लैक कलर का दिख रहा है आपको बीच में, यही होता है हमारा प्यूपल। और जो ब्लू कलर का दिख रहा है वो होता है आइरिस। आइरिस की वजह से हमारी आंखों का कलर पता चलता है किस कलर की हमारी आंखें हैं, ठीक है। तो ये हमारी जब प्यूपिल फैल जाएगा तो जाहिर सी बात है आंखों में लाइट ज़्यादा फ्लो अंदर जाएगी, तो ज़्यादा लाइट अंदर जाएगी तो क्या होगा, हमको क्लियर विजन होगा, यानी कि हमको अच्छे से वो चीज़ दिखाई देगी। Accelerate heart rate, heart rate क्या हो जाएगी, बढ़ जाती है। फास्ट ब्रीदिंग, हमारा सांस भी हम लोग बहुत तेज़ तेज़ लेने लगते हैं। इंक्रीज स्वेटिंग, पसीना भी बहुत आने लगता है। ये तो आपको पता ही होगा ना, बहुत होता है ना, बहुत लोग अगर झूठ बोलते हैं तो क्या होता है, पसीना आने लगता है, क्या बोलते हैं, घबराहट में तो पसीना आएगा, जाहिर सी बात है। इंक्रीज्ड ब्लड प्रेशर, ब्लड का प्रेशर भी बढ़ जाता है, ठीक है। Liver converts glycogen to glucose, liver क्या करता है, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। प्रोटीन, प्रोटीन को भी ग्लूकोज में चेंज करता है, फैट को भी ग्लूकोज में चेंज करेगा, क्योंकि हमको क्या चाहिए होती है इस टाइम, एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। तो ये टॉपिक जो है आज का आपका ख़त्म हो गया है। और जितने भी मतलब मोस्टली जितने भी मेन मेन हार्मोन्स थे मैंने लगभग सब कुछ खत्म कर दिए, और जितने भी ग्लैंड थे एंडोक्राइन वो लगभग मैंने पढ़ा दिए आपको, ठीक है। तो अगर मेरी क्लास में आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और मेरी वीडियो में जो भी आपको कमी लगती है उसको भी प्लीज़ करके आप मतलब ज़रूर कमेंट करके बताइए, ताकि मैं उसको और सुधार कर सकूँ, ठीक है। कि मतलब क्या गलत है, क्या सही लग रहा है आपको मेरे पढ़ाने का तरीका, उसको ज़रूर आप बताइए। Thank you class.